राइबरेली जन्पद में सराहनिय सेवाईं देने वाली महिला पुलिस कर्मी को सम्मानित किये जाने हेतू इस्थानिय किरण हॉल में महिला पुलिस सम्मान समारों का आयोजन हुआ माधल सेवा संसान के तत्वागधान में आयोजित इस समारों के मुख्य अति थी अपर पुलिस अधिक्षक नवीन कुमार सिंग रही उन्होंने कहा कि बदलते परिवेश में आज महिलाएं प्रत्येक छेतर में बहतर प्रदर्शन कर रही है जो सराहनिय है उन्होंने ये भी कहा कि महिला पुलिस कर्मियों की सड़क पर सक्रिय है वो पस्थित मात्र से आम मह महिलाओं के अंदर सुरक्षा का भाव उत्पन होता है समारोह में छेतरा दिकारी नगर बंदना सिंग शिवानी वर्मा शीतल चहल दीलम मिश्रा निहारिका गीरी सहित जन्पद की 35 महिला पुलिस कर्मियों को अंगवस्त्र और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया इस मौके पर छेतरा दिकारी नगर बंदना सिंग ने कहा कि पुलिस द्वारा समाज में अच्छा कारी किये जाने का माधव सेवा संस्थान द्वारा आकलन कर सम्मान दिये जाने का निर्ण सराहनी है इसे महिला पुलिस कर्मियों का निश्चित रूप से उत्साह वर्धन ह संस्थान के संवक्षक अर्वेंद श्रीवास्तव एड्वोकेट ने आई हुए आतितियों का स्वागत करती हुए कहा कि मिशन शक्ति और नारी सशक्ति करण का ये कारीक्रम विशेश रूप से उन महिला पुलिस कर्मियों के लिए समर्पित है हर वर्ष 12 सितंबर को उन्तराश्ची महिला पुलिस दिवस मनाय जाता है उसी के क्रम में यहां रायगरिली की सामाजीव संस्था है मादो सिर्वा संस्थान उनके द्वारा महिला आरेक्षी उपने रिक्षा एडिंस्पेकर्स सभी को सम्भानित किया जाता है उसी क्रम में क्तिपे कारणुल से बारात तारिक नहीं हुपाया था पूरे जन्तपत से 35 महिला पुलिस करवियों को संबानित किया गया है देखिए अंतराश्ची महिला पुलिस दिवस होता है 12 सेपनबर को ति प्रतेक वर्ष मादो सिवा संस्थान की ओर से जो मैलाएं फुलिस वभाग में हैं और अच्छा कार कर रहे हैं एक इसाmb समयानल किया जाता है इस वर्स को हम नोगों ने देखती रहे डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर